नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप और मैं आपके सामने एक ऐसी खबर लेकर के आया हूं जो खबर घूम करके आपके पास आई होगी, लेकिन इसके तथ्यों तक आप नहीं पहुंच पाए होंगे। उन तथ्यों के परत दर परत खोल करके मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। आपको पता है कि किस तरह से तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार में अब सामने सामने लड़ाई शुरू हो चुकी है। ये लड़ाई चुनावी लड़ाई है और इस चुनावी लड़ाई में 15 साल बनाम 15 साल को बहुत पीछे छोड़ दिया। अब नीतीश कुमार जैसे ही 15 साल का नाम लेते हैं वैसे ही चेकमेट वाली स्थिति हो जाती है और कहीं ना कहीं तेजस्वी यादव अपने युवा दम्भ के अनुसार उन्हें चेकमेट करने का हर संभव प्रयास कर रहे हैं। एक बार फिर से उन्होंने नीतीश कुमार को चुनाव से पहले ही पूरी तरह से चेकमेट कर दिया है और नीतीश कुमार स्टंट हो गए हैं। जब भी वो जनता के सामने आ रहे हैं, अपनी बातें रख रहे हैं, तो तेजस्वी यादव उन बातों का जवाब अपने ही शैली में दे रहे हैं और बार-बार उस शैली से कहीं ना कहीं पूरी तरह से वो उनको प्रभावित हो रहे हैं। आपको बता दें कि लगातार नीतीश कुमार अब चुनावी मोड में हैं और अपने 115 सीटों के साथ जो 7 सीटें उनके पास हिंदुस्तानी अवाम पार्टी की है उस पर जीतोड़ कोशिश कर रहे हैं। हम ये क्यों कह रहे हैं कि वो अपनी 122 सीटें, जिसमें से 7 सीटें उन्होंने हिंदुस्तानी अवाम को दिया, उस पर पूरा जोर लगा रहे हैं, क्योंकि उनके चुनाव प्रचार का शुरुआत उन्हीं सब क्षेत्रों से हुआ है। प्रथम चरण के 71 सीटों पर चुनाव होने हैं, जिसमें से नीतीश कुमार जी 39 सीटों पर चुनाव लड़ रहे हैं। आपको पता है कि इस बार के चुनाव में बहुत सारी स्थितियां बदली हैं। नीतीश कुमार जी 2015 यानी कि इससे पिछले वाले साल में जो चुनाव लड़े थे वो लड़े थे आरजेडी के साथ, इस बार आरजेडी के विरोध में है। हालांकि 2015 में भी जो चुनाव लड़े थे वो बीजेपी के विरुद्ध लड़े थे, जो दो, 2010 में बीजेपी के साथ एक बड़ी जीत के साथ सामने आए थे, 200 से ऊपर सीटें आई थी। बिल्कुल उसी का परिणाम था कि 2015 में जब नीतीश कुमार दूसरे खेमे में चले गए और भारतीय जनता पार्टी का उस समय बहुत उठान था, तब भी मात देने में दोनों सफल हो गए। लेकिन अब जिस तेजस्वी यादव के साथ उन्होंने अपने राजनीति की, यानी राजनीति में तेजस्वी यादव को प्रवेश कराते हुए अपने बगल वाली कुर्सी पर बैठाया था, मैं बार-बार ये बातें इसलिए रिपीट करता हूं कि आपको इस बात का एहसास हो, आप इन बातों को समझें कि वो परिस्थितियां क्या थीं जिसमें ये सारे परिवर्तन हुए और लगातार कैसे कोई व्यक्ति राजनीति में साधु और शैतान दोनों हो जाता है। जिस लालू प्रसाद के 15 साल के कुशासन की बात करते हुए, जंगल राज की बात करते हुए 2005 में नीतीश कुमार सत्ता में आए थे, आज मात्र तेरह साल या आठ साल में, माफ कीजिएगा आठ साल में ही वो कैसे फिर दोबारा वापस चले आए, कैसे वही नीतीश कुमार को अच्छे लगने लगे लालू प्रसाद। सब कुर्सी का चक्र, सत्ता का चक्र था, ये चक्र चला और 2015 में दोनों साथ चुनाव लड़े, अच्छी खासी सीटें भी आई थी महागठबंधन को, पर ये टिकाऊ नहीं हो पाई। अब एक बार फिर से नीतीश कुमार संदेह के दायरे में दोनों तरफ से हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा उन्हें अगर परेशानी किसी से है तो वो परेशानी तेजस्वी यादव हैं। जिस बच्चे के साथ उन्होंने शुरुआत किया था उस बच्चे ने अब उन, उनके सामने ही पूरे रिंग में उनको जम करके ताल ठोक करके और बराबरी का या बराबरी से भी ऊपर का हुल दे दिया है। ऐसी स्थिति में जिस तरह से शतरंज की विशाल बिछती है और अलग-अलग मोहरे चलते हैं राजा को घेरने के लिए, वैसे ही पूरा मोहरा चल रहा है। अब इस मोहरे में कौन-कौन क्या-क्या कर रहा है, लेकिन जो चाल तेजस्वी यादव कर रहे हैं वो चाल निश्चित रूप से नीतीश कुमार को कुर्सी से दूर होता दिखाई दे रहा है, दूर करता दिखाई दे रहा है। और इसके पीछे बहुत सारे और भी कारण हैं जिन कारणों की चर्चा हम लगातार करते जा रहे हैं। नीतीश कुमार पूरे जोर शोर से लगे हुए हैं। जो वर्तमान स्थिति है, जो हालात अभी हैं, जबकि चुनाव पहले चरण में 28 अक्टूबर को होने हैं, उससे पहले चुनावी रण में जो घमासान दिखाई दे रहा है, उस घमासान में कहीं ना कहीं एक तो नीतीश कुमार के 15 साल के शासन को देखा जा रहा है, उसके बाद इन 5 साल के शासनों में 2015 से 20 के बीच में दोनों को अलग-अलग करके देख रहा है कि तेजस्वी यादव के साथ थे तो क्या स्थितियां थी, तेजस्वी यादव के अलग हुए तो क्या स्थितियां हैं। Bihar के विकास पर बहुत ज़्यादा अब जनता ध्यान दे रही है और इसी विकास को कहीं ना कहीं मोहरा बनाया है तेजस्वी यादव ने। साफ तौर पे उन्होंने कहा है कि नियोजित शिक्षकों जो लगातार नीतीश कुमार के शासन में पिछले 12-13 सालों से परेशान हैं, चिंतित हैं और एक ही तरह के काम के लिए अलग-अलग तरह के वेतन की विसंगतियां हैं जिसको लेकर के वो अपने आप को प्रताड़ित महसूस कर रहे हैं, उनको कौन दूर करेगा। नीतीश कुमार ने नियमावली भी बना दी, लेकिन उससे संतुष्टि नियोजित शिक्षकों को नहीं है। नियोजित शब्द हटा देने से कोई अंतर नहीं पड़ने वाला है। जो सरकारी सेवक हैं वो अभी भी अपने आप को सुप्रीम समझते हैं। वेतन विसंगतियां भी हैं और बहुत सारी की सुविधाएं दोनों में भिन्न हैं। इस बात को लेकर के तेजस्वी यादव ने एक बड़ा पासा फेंका है और यही चेकमेट कर रहा है। उन्होंने साफ तौर पे इन शिक्षकों को, नियोजित शिक्षकों को, आपको याद होगा कि शिक्षक हमेशा राष्ट्र निर्माता होते हैं, समाज निर्माता होते हैं और शिक्षकों से पंगा बड़ा भारी पड़ता है। वो कब क्या बदल दें। चाणक्य भी एक शिक्षक ही थे जिन्होंने शिक्षा दी, पूरा सत्ता परिवर्तन हो गया था। शिक्षकों को तेजस्वी यादव ने दे दिया है शगुफा और कहा है कि मेरी सरकार बनी तो पहला शगुफा उन्होंने दिया था रोज़गार के नाम पर, युवाओं को कहा था कि आपको हम रोज़गार देंगे। जैसे ही हमारी सरकार बनती है पहले कैबिनेट में 10 लाख लोगों को सरकारी गैर सरकारी नौकरियां दी जाएगी। और दूसरा उन्होंने जो फेंका है पासा, वो फेंका है शतरंज के विषाद पर ढाई घर चल करके और सीधे राजा को घेर लिए हैं, यानी नीतीश कुमार को घेर लिए हैं और उन्हें साफ तौर पे नियोजित शिक्षकों को कह दिया है कि मेरी सरकार आई तो मैं दूसरा फरमान जो जारी करूंगा वो नियोजित शिक्षकों को सामान्य शिक्षक या सरकारी सेवक की तरह सारी सुविधाएं मिलेंगी और ये बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट हो सकता है। बहुत सारे कोण से लगातार नीतीश कुमार घिरते जा रहे हैं। ऊंट ने घेर लिया है, सिपाही ने घेर लिया है, अब घोड़ा भी अढ़ाई घर चल के उनको घेर चुका है। देखना होगा कि आप फैसला क्या करते हैं और 10 तारीख को जब ईवीएम के काउंटिंग होंगे तो किसको सत्ता मिलती है, कौन राजगद्दी से बाहर होता है या किसको राजगद्दी पर पुनः स्थापित करती है। आपके सोच और आपके विचार, आपके द्वारा दिए गए वोट। Bharat Live पे खबरों का सिलसिला लगातार जारी है। हमारी टीम दो क्षेत्र में निकली हुई है, एक तो भागलपुर से पटना से लेकर के भागलपुर तक की और दूसरी टीम सासाराम डेहरी तक के लिए निकली हुई है। आप अगर उस क्षेत्र से बिलोंग करते हैं तो आप हमारी टीम से संपर्क कर सकते हैं या हमें संपर्क कर सकते हैं। आप कमेंट बॉक्स में भी अपने नंबर दे सकते हैं। यदि आप उम्मीदवार हैं तो भी, आप समर्थक हैं तो भी, आप आम जनता हैं तो भी, यदि आप अपनी बात रखना चाहते हैं, आप बताना चाहते हैं कि इस बार किस तरह की सरकार आप चाहते हैं, तो हमारी टीम से संपर्क कर सकते हैं। नमस्कार।
बढ़ाएं अपना कदम सक्सेस की ओर शिखर करियर इंस्टीट्यूट के साथ। शिखर करियर इंस्टीट्यूट पूर्वी भारत में एकमात्र कोचिंग संस्थान जो एक्सक्लूसिवली है मेडिकल एंट्रेंस एग्जाम के लिए।